जय Hind students, welcome back again. This is Divyanshu Pandey. आज के सेशन में हम MTCR यानी कि missile technology control regime group के बारे में डिस्कशन करेंगे। शुरुआत करते हैं आज की इस क्लास की। हम सभी जानते हैं कि Weapons of mass destruction के proliferation को रोकने के लिए वर्ल्ड के द्वारा कुछ इंपॉर्टेंट कंट्रीज ने अलग-अलग आपके ग्रुप्स बनाए हैं, जिसमें MTCR एक है। सबसे पहले हम MECR यानी कि मल्टीलेटरल एक्सपोर्ट कंट्रोल रेजिम के बारे में जानेंगे। तो MECR एक वॉलेंट्री और नॉन बाइंडिंग एग्रीमेंट है जिसको आपके मेजर सप्लायर कंट्रीज के द्वारा कोऑपरेट करके इसको प्रिवेंट और रेगुलेट किया जाता है, जिससे कि किसी भी प्रकार की घातक dual use technology, dual use goods का प्रसार आपका ना हो सके। इस कारण से ये जो MECR group है वो यूनाइटेड नेशंस से पूरी तरीके से इंडिपेंडेंट है। ये अपने रूल और रेगुलेशन को आपका इंप्लीमेंट किया करता है और इसके जो आपके मेंबर कंट्रीज रहती हैं वो आपकी ऑब्लिगेटरी नहीं होती हैं किसी प्रकार से इसको ज्वाइन करने के लिए। इंडिया अब तीन में से चार, चार में से तीन आपके MECR का मेंबर है, NSG को छोड़कर। अब ऐसे कौन से तीन ग्रुप हैं जिसमें इंडिया आपका सदस्य देश है? तो पहला तो आपका MTCR हो गया यानी कि Missile Technology Control Regime, दूसरा ऑस्ट्रेलिया ग्रुप और तीसरा वासेनार अरेंजमेंट। और अगर हम बात करते हैं अपने पड़ोसी देश चाइना की, तो चाइना सिर्फ NSG का मेंबर है, MTCR का नहीं। इसी का उल्टा भारत है। Bharat MTCR, Australia group, Wassenaar arrangement में आपका मेंबर है, बल्कि NSG में नहीं है। लेकिन NSG में भारत की जाने की पूरी तरीके से इच्छा है और भारत को काफी कंट्री सपोर्ट कर रही हैं चाइना के अलावा। चलिए बढ़ते हैं MTCR की तरफ। MTCR का full form missile technology control regime, यानी कि मिसाइल से रिलेटेड जो टेक्नोलॉजीज हैं उनको आप इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर सको MTCR के ग्रुपिंग के अंदर, लेकिन उसको आप एक्सपोर्ट नहीं कर पाओगे किसी नॉन मेंबर्स को। इसमें टोटल 35 कंट्रीज आती हैं जिनका मेन एम यही है कि वो अपने मिसाइल्स और यूएवी के टेक्नोलॉजी को, जो कि कैपेबल हैं 500 किलोग्राम से ज़्यादा पेलोड और 300 किलोमीटर से ज़्यादा रेंज में जाने को, तो उसका proliferation को प्रिवेंट करें, यानी कि उसके प्रसार को रोकें, किसी भी MTCR के अदर मेंबर्स को ना दे, यानी कि नॉन मेंबर कंट्रीज को ना दे। इस प्रकार से ये प्रोहिबिट करता है कि Missile Technology Control Regime अपने नॉन मेंबर्स को किसी प्रकार की टेक्नोलॉजी ट्रांसफर नहीं करेगा। उनको टेक्नोलॉजी ट्रांसफर करना है तो अपने ग्रुप के सदस्यों को ही करेगा। इनका जो भी आपका रूल होता है या फिर डिसीजंस होते हैं वो कंसेंसस के द्वारा लिए जाते हैं, यानी कि आम सहमति के द्वारा इसको अडॉप्ट किया जाता है। और ये नॉन ट्रीटी एसोसिएशन है कंट्रीज का, और नॉन ट्रीटी आप सभी जानते हो। ट्रीटी और अगर मैं आपको ग्रुप के बीच में डिफरेंस बताऊं ग्रुप और ट्रिटी, जो आपका ग्रुप होता है वो नॉन बाइंडिंग एग्रीमेंट के साथ बना होता है, यानी कि आप बाध्य नहीं रहते हैं कि उसके रेगुलेशन को आप माने ही, बल्कि ट्रिटी में ऐसा नहीं होता है। जैसे हम मान लेते हैं कि एनपीटी है, न्यूक्लियर नॉन proliferation ट्रीटी, अगर आपने इस पर साइन कर दिया है, जैसे भारत ने इस पर साइन नहीं किया है, अगर किसी कंट्री ने साइन किया है तो उस ट्रीटी से वो बाहर नहीं आ पाएगा। अगर बाहर आना चाहेगा या फिर उसके किसी रूल को नहीं मानेगा तो उसके ऊपर प्यूनिटिव एक्शंस आपके लिए जाएंगे। MTCR का गठन अप्रैल 1987 में G seven countries America, UK, France, Germany, Canada, Italy, Japan के द्वारा लिया गया था। और 1992 में इसका फोकस ये था कि वो मिसाइल्स की डिलीवरी, जिसमें सभी प्रकार के वेपन ऑफ mass destruction जैसे कि न्यूक्लियर, केमिकल, बायोलॉजिकल वेपन्स आते हैं, उनके proliferation को प्रिवेंट करेगा, उनको फैलने से, उनका प्रचार प्रसार होने से रोकेगा। And it is a type of a non legally binding treaty, इसलिए इसमें कोई प्यूनिटिव मेजर्स आपके नहीं लिए जाते हैं अगर आप किसी रूल का, गाइडलाइंस का उसमें फॉलो नहीं करते हैं। तो हम कह सकते हैं इस प्रकार से ये एक सेटबैक है, इसका भी कुछ ना कुछ उसमें होना चाहिए था कि अगर आप किसी ग्रुप में शामिल हो रहे हो, उसकी किसी चीज़ को नहीं मान रहे तो आपके ऊपर कुछ ना कुछ दंडात्मक कार्रवाई करनी ही चाहिए। 35 कंट्रीज इसमें शामिल हैं। भारत इसमें 35वां सदस्य 2016 में आपका बना था। भारत के अलावा Argentina, Australia, Austria, Belgium, Bulgaria, Brazil, Canada, check Republic, Denmark, Finland, France, Germany, Greece, Hungary, Ireland, India, Ireland, Japan, Italy, Luxembourg, Netherland, New Zealand, Norway, Poland, Portugal, Republic of Korea, Russian Federation, South Africa, Spain, Sweden, Switzerland, Turkey, Ukraine, UK और यूएस इसमें शामिल हैं। सबसे बड़ी बात यह है कि भारत का जो पड़ोसी है चाइना, जिसके पास यूएनएससी में एक परमानेंट सीट है, वो इसका मेंबर नहीं है। लेकिन भारत उनके मेंबरशिप को रोकता नहीं है। भारत कहता है जिसको आना है आए, और हम उस उनके क्राइटेरिया के हिसाब से उनको अपने तरीके से वोट देंगे। भारत चाहता है कि भारत को एनएसजी में जाने दिया जाए, जिसका विरोध कौन करता है? चाइना करता है। चाइना ये कहता है कि अगर भारत एनएसजी में आएगा तो एनएसजी में पाकिस्तान भी आए, ये तो हो नहीं सकता। अगर आप ट्रैक रिकॉर्ड देखोगे भारत का पाकिस्तान का न्यूक्लियर से रिलेटेड, तो भारत का काफ़ी शानदार है। तो वहीं पर हम MTCR के बारे में जान ही रहे हैं। तो MTCR से भारत को क्या फ़ायदा होगा? सबसे पहले जो आपकी टेक्नोलॉजी है मिसाइल से रिलेटेड, यूएवी से रिलेटेड, वो भारत को इन मेंबर्स कंट्री से आपका मिल पाएगी। भारत इंपोर्ट एक्सपोर्ट कर पाएगा मिसाइल्स का इस मेंबर्स के अंदर। साथ ही साथ जो है भारत को जैसे ही आपकी टेक्नोलॉजी मिलेगी तो भारत खुद आत्मनिर्भर आपका होता चला जाएगा। और इंडिया की एंट्री इसमें एक लैंडमार्क डिप्लोमेटिक सक्सेस है भारत सरकार के लिए। जिस प्रकार से हम कह सकते हैं कि इंडिया का पॉलिटिकल क्लाउड कैपिटलाइज होगा और बेहतर तरीके से हम न्यूक्लियर ट्रेड और टेक्नोलॉजी ट्रांसफर अपॉर्चुनिटी को अवेल कर पाएंगे। इंडिया का access import export high end missile technology में आपका रह पाएगा और भारत का एक राह न्यूक्लियर सप्लाई ग्रुप में आपका खुल पाएगा, जिससे कि भारत भी ये कह पाएगा ना कि देखिए हम MTCR में भी हैं, हम ऑस्ट्रेलियन ग्रुप में हैं, हम वॉसेनार अरेंजमेंट में हैं। तो इस प्रकार से भारत के इस बेहतरीन ट्रैक रिकॉर्ड को देखते हुए एनएसजी में भी भारत के जाने की राह खुलेगी और भारत ये कोशिश भी कर रहा है। भारत को अमेरिका, UK, France, रशिया इन सभी देशों के द्वारा सहयोग भी दिया जा रहा है। आप सभी defence aspirant SSBCrackExams के इंटरव्यू ऑनलाइन कोर्स और रिटन कोर्सेज में एनरोल होकर अपनी तैयारी बेहतर करें। वॉरियर टेन कोड का यूज कर लें, जिससे कि आपको टेन परसेंट का फ्लैट डिस्काउंट हमारे सभी कोर्सेज में मिलता जाए। जय हिंद।
अगर आप एक डिफेंस एस्पिरेंट हैं और SSB Interview, NDA, CDS, AFCAT जैसे एग्जाम्स के लिए प्रिपेयर कर रहे हैं तो आप SSBCrackExams के कोर्स को चेक करना ना भूलें। आप हमारी लर्निंग एप्लीकेशन को गूगल प्ले स्टोर से भी डाउनलोड कर सकते हैं।